Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज के इस tarot card reading में हम देखेंगे कि आपके पर्सन, आपके पार्टनर और आपके लव लाइफ में क्या बदलाव आएगा। ये TIMELESS रीडिंग है, इसलिए आज देखिए या फिर इसे कभी भी आप देख सकते हैं, आपके सिचुएशन के साथ ज़रूर रेजोनेट करेगा, मैच करेगा। जनरल रीडिंग है, सिंगल भी देख सकते हैं, मैरिड भी देख सकते हैं, चाहे आप किसी भी रिलेशनशिप में हैं, आपके साथ ज़रूर मैच करेगा। तो प्लीज़ अपने पार्टनर के ऊपर फोकस कीजिए, उनका नाम लीजिए और देखिए इस रीडिंग को और जानने की कोशिश करेंगे कि आज unki feelings क्या है, क्या सोच रहे हैं वो, उनके सबकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है, आपके बारे में क्या विचार है उनके, सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे। प्लीज़ पॉजिटिव रहकर इस रीडिंग को देखिए। अगर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। Thank you angels. यहाँ पर हैप्पी फैमिली का कार्ड आया हुआ है, या फिर ये कार्ड कहता है कि कंप्लीशन होगा ज़रूर। आ, यहाँ पर डिलेज और ऑब्स्टिकल्स मुझे दिखाई देता है। कहीं ना कहीं जो शादी का सपना आपने देखा था या फिर इस पर्सन के साथ रीयूनियन का सपना, उसमें देरी आ रही है। कहीं ना कहीं जितना आप इंतज़ार कर रहे हैं वो इंतज़ार आपका बढ़ता जा रहा है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि क्या ये सच में वापस आएंगे, क्या आपके साथ वो रिश्ता रखना चाहेंगे, क्या फ्यूचर इनका इनके साथ आपका होगा या नहीं होगा। अभी आपको जैसे कि शक होने लगा है। लेकिन एक कार्ड ये भी कहता है कि कंप्लीशन तो होगा, क्योंकि ये पर्सन चाहते हैं कि आपके साथ फ्यूचर हो, आपके साथ रियूनियन हो। अभी उनकी परेशानी क्या है, कब तक आ सकते हैं और उनके दिल में क्या है, उनके मन में क्या है, सब कुछ जानेंगे इस रीडिंग के थ्रू। यहाँ पर आपके साथ जस्टिस होगा, ऐसा लगता है ना आपने शिद्दत के साथ इस पर्सन को अपनाया है और हंड्रेड परसेंट दिया आपने इस रिश्ते में। और आपको ऐसा लगता है कहीं ना कहीं, क्योंकि यहाँ पर दस नंबर है, ग्यारह नंबर है, तो लगातार आम, लाइन में नंबर आए हैं और सीक्वेंस में नंबर आए हैं, तो ऐसा लगता है ना जैसे कि एक यहाँ पर वक्त बदलेगा आपका, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है। साथ ही साथ यहाँ पर स्ट्रांग मुझे लगता है कि पर्सन दूर तो गए आपसे, यहाँ पर ऐसा लगता है। और आप चाहते हैं आपके साथ जस्टिस हो, क्योंकि आपका वक्त बर्बाद किया उस इंसान ने, आपको झूठे सपने दिखाए हैं शायद। तो आपको लगता है कि अगर ये पर्सन आपके पास नहीं आते हैं और किसी के पास गए हैं तो उनको सबक मिले ज़रूर, क्योंकि आपको धोखा देकर, जैसे कि आप चाहते हैं कि वो भी खुश ना रहे, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। मतलब आप चाहते हैं कि अगर वो खुश रहे तो आपके साथ, अगर आपको झूठा प्यार या झूठा नाटक किया, आपको धोखा दिया, चीट किया, तो उस पर्सन को कर्मा फेस करने को मिलना चाहिए, ऐसा आपको लगता है। क्योंकि आपको वो पहले ही बताते कि वो आपके साथ टाइम पास कर रहे हैं, ऐसा आपके ख्याल जो आ रहे हैं आपके मन में, आपने सरेंडर कर लिया है, ऐसा लगता है आपने सब कुछ भगवान के ऊपर रख दिया है अभी।
और आपको विश्वास है कि यूनिवर्स की मर्जी है, अगर वो पर्सन चाहे वापस आना चाहते हैं, नहीं आना चाहते। ऐसा लगता है ना कि आपने अभी सब कुछ यूनिवर्स के ऊपर छोड़ दिया, भगवान के ऊपर छोड़ दिया है कि अगर ये पर्सन को मेरी ज़िंदगी में लिखा है या मेरी तकदीर में लिखा है तो ज़रूर आएंगे ये पर्सन मेरे साथ। ऐसा कहीं ना कहीं आपका एक मन कहता है और आपको उसके ऊपर विश्वास है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आप, बहुत ही ज़्यादा सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान, और कहीं ना कहीं आपको रेस्ट लेने की ज़रूरत है। ऐसा लगता है रातों को नींद नहीं आती है और ये कहीं ना कहीं आपको हेल्थ इश्यूज भी देते हैं। आपकी तबीयत ख़राब रहती है आजकल, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं, सोचते तो हैं साथ ही साथ डरते भी हैं, और जब डरते हैं ना तो स्टमक इश्यूज आपको ज़रूर होंगे, जैसे कि पेट खराब रहना, एसिडिटी हो सकती है, स्टमक अपसेट हो सकता है, ऐसे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आपको हमेशा रहेगी। तो आपको पॉजिटिव सोचना है। यहाँ पर ऐसा लगता है आपके रिश्ते में एक तो न्यू बिगनिंग हो सकती है या फिर कोई नया इंसान आपसे ज़रूर मिलेगा और आपको फील होगा बहुत ही पॉजिटिव उस पर्सन से मिलने के बाद। ऐसा लगता है आपकी तकदीर में कोई तो लिखा है। ऐसा लगता है इस पर्सन जब से ये पार्टनर आपसे दूर चले गए हैं, आप भी कहीं ना कहीं किसी को पसंद करने लगे हैं या फिर कोई आपको जैसे कि सहारा दे रहा है और उनकी तरफ आप थोड़े से झुक रहे हैं, ऐसा मुझे लगता है। या फिर कोई आगे फ्यूचर में ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में आता हुआ मुझे नज़र आता है। मतलब कोई जो आपके लिए बना हुआ है वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में ज़रूर दस्तक देगा, कदम रखेगा। एक न्यू बिगनिंग मुझे दिखाई देती है और ये बिगनिंग ऐसी होगी ना, लवर्स का कार्ड, यानी कि डिवाइन कनेक्शन होगा, साथ ही साथ दिल का कनेक्शन आपको फील होगा इस पर्सन के साथ, सोलमेट कनेक्शन। और ये पर्सन अचानक आपके ज़िंदगी में आ सकते हैं। ये आपसे पास्ट में रिलेटेड भी कोई हो सकता है जिसको ऑलरेडी आप जानते हैं, वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में आ सकता है, या फिर ऑलरेडी जिसका रिश्ता आपने रिजेक्ट किया था शायद वो पर्सन कहीं ना कहीं आपसे आपकी ज़िंदगी में वापस आ सकता है। ऐसा कुछ यहाँ पर मुझे नज़र आता है कि पास्ट से रिलेटेड कोई आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहता है और एक नई शुरुआत उस पर्सन के साथ आप भी करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। अगर नहीं करना चाहते तो ज़रूर करेंगे, ऐसा मुझे लगता है। तो आपकी लाइफ में विक्ट्री आ रही है क्योंकि यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स एक नीचे कार्ड गिरा हुआ था। तो ऐसा लगता है ना कि जो भी सपने देखे हैं या जो भी आपका मैनिफेस्टेशन है या जो भी आपका ड्रीम है, कहीं ना कहीं वो सच होगा, सपना सच होगा, ऐसा मुझे लगता है। सिक्स नंबर बहुत ही लकी है, पॉजिटिव नंबर है और ये फेमिनाइन एनर्जी को भी रिप्रेजेंट करता है, साथ ही साथ सक्सेस ग्रोथ को भी ये रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा स्ट्रांगली लगता है कि इस पर्सन के साथ आपका रीयूनियन होगा या फिर जिस प्यार का इंतजार आपने किया है वो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में आने का वक्त अभी हो चुका है, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी एरीज, लियो, सैजिटेरियस राशि हो सकती है, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि आपकी आपकी पर्सन की, और छः नंबर बहुत ज़्यादा लकी है। दस नंबर यहाँ पर आया है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि। उसके बाद आया है यहाँ पर four of swords, Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन राशि, तुला राशि या कुंभ राशि के पर्सन हो सकती है। यहाँ पर और भी दो कार्ड्स गिरे हुए हैं, जिसमें है एक डेविल का कार्ड और दूसरा है सन का कार्ड, यानी कि एक टॉक्सिक रिलेशनशिप से बाहर निकलेंगे आप और एक नई शुरुआत करेंगे। शायद इंतज़ार बहुत हो गया और आपको लगता है कि इस पर्सन ने आपको धोखा दिया, तो सच में इस पर्सन ने आपको धोखा दिया होगा और आप अपने फ्यूचर का फैसला लेंगे, ऐसा लगता है। ये कार्ड ये भी दर्शाता है कि ब्लैक मैजिक हो सकती है आपके पर्सन के ऊपर, जिसके वजह से आपका रिश्ता टूटा है, या फिर किसी ने कुछ टोटका करके, ब्लैक मैजिक करके, स्पेल वर्क करके आपके पार्टनर को आपसे दूर किया है, किसी बंधन में उनको बांध के रखा है, जिसके वजह से इनका मन आपकी तरफ से उठकर किसी और जगह पर फोकस्ड है और ये पर्सन आपके पार्टनर आपके बारे में नहीं सोच रहे हैं। ये किसी के अंडर है, किसी ने इनको मैनिपुलेट किया है, ऐसा भी मुझे नजर आता है। लेकिन साथ ही साथ दो मेजर अरकाना के कार्ड हैं जो एक बहुत ही नेगेटिव है और एक बहुत ही पॉजिटिव है। तो यहाँ पर एक बुरा वक्त ये कहता है कि आपकी ज़िंदगी में अभी बुरा वक्त शुरू है या शुरू था, जो अभी एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में ज़रूर शुरू होगा। यहाँ पर कोई आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा। बार बार रीडिंग में यही आ रहा है कि आप किसी के साथ न्यू बिगनिंग करने वाले हैं, ज़िंदगी की नई शुरुआत आप करने वाले हैं, चाहे वही पर्सन हो सकते हैं या फिर कोई नया पर्सन आपकी ज़िंदगी में आपको कोई प्रपोज करेगा, ऐसा भी यहाँ पर मुझे लगता है आपकी तरफ आते हुए मुझे नज़र आता है। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि किसी ने आपके पर्सन को किसी चीज़ में फंसाया है या फिर ये एडिक्शन भी में भी हो सकते हैं, जैसे कि ये पर्सन आपके लिए नहीं बने थे टॉक्सिक रिलेशनशिप में। ऐसा लगता है कि आप किसी ऐसे रिश्ते में अटके हुए हैं जहाँ पर आपको बिल्कुल खुशी नहीं मिल रही है, आप शादीशुदा लाइफ में भी हैप्पी नहीं है, ऐसा ये कार्ड कहता है। शायद आप अपने हस्बैंड के साथ या फिर अपनी वाइफ के साथ हैप्पी नहीं है, खुश नहीं है और आप मूव ऑन करना चाहते हैं, डिवोर्स लेना चाहते हैं, ऐसा ये कार्ड कहता है। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है ना कि किसी ने आपको कहीं पर अटका के रखा है या फिर आपके काम में, जैसे कि काम आपका ना हो, किसी चीज़ में आपको खुशी ना मिले, ऐसा कुछ किया हुआ है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है, जिसकी वजह से आ, मुझे यहाँ लगता है कि आपका कोई भी काम में सक्सेस नहीं मिलता है, चाहे जॉब है, करियर है, बिजनेस है या लव लाइफ में आपको खुशी नहीं मिलती है, आ, या फिर पल दो पल की खुशी आती है और तुरंत ख़त्म हो जाती है। ऐसे कुछ वक्त आपकी ज़िंदगी में शुरू है किसी के वजह से। आगे आप एक सही फैसला लेकर मोमेंट लेंगे, ऐसा मुझे लगता है। अगर आपके पर्सन ने आपको धोखा दिया है, शायद ये पर्सन मैरिड है, आपसे छुपाया है, या फिर पर्सन जैसे कि डिवोर्स ही हो सकते हैं, आपसे छुपाया है और इनके इंटेंशन भी मुझे कुछ खास नहीं दिखाई देते। अगर आप किसी का वेट कर रहे हैं तो ये पर्सन थोड़े से टॉक्सिक हो सकते हैं, नेगेटिव पर्सन हो सकते हैं और मल्टीपल रिलेशनशिप में भी हो सकते हैं। यहाँ पर एक कार्ड ये भी कहता है डेविल का कि ये सिर्फ आपके साथ फिजिकली इंटरेस्टेड हो सकते हैं, फ्यूचर के बारे में नहीं, ऐसा भी ये कार्ड कहता है। लेकिन कोई तो बना है आपके लिए हंड्रेड परसेंट जो कहीं ना कहीं आपसे टकराएगा, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा, ऐसा ये सन का कार्ड कहता है, बहुत ही पॉजिटिव। और उस पर्सन के साथ आपका ट्रांसफॉर्मेशन होगा, ज़िंदगी बदलेगी, आप आगे बढ़ेंगे एक नया कदम या एक नई सोच के साथ, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है, क्योंकि सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाती है, साथ ही साथ ट्रैवल एनर्जी को रिप्रेजेंट करती है और एक नया बदलाव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा। जो भी खुशियों का आपने इंतज़ार किया है वो कहीं ना कहीं अभी आपकी ज़िंदगी में आएंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है। तो सत्रह उन्नीस नंबर आपके लिए लकी है। छः नंबर आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए क्योंकि छः नंबर के यहाँ पर दो कार्ड्स तीन कार्ड आए हैं। तो सिक्स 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 एंजल नंबर आपके लिए लकी हो सकता है, वीनस को रिप्रेजेंट करता है। और छः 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 नंबर एक न्यू बिगनिंग को, रोमांटिक रिलेशनशिप को भी दर्शाता है। तो एंजल नंबर सिक्स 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 बहुत ही पॉजिटिव है, साथ ही साथ ये कुछ ना कुछ पॉजिटिव बदलाव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर लाएगा। एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में शुरू होगा क्योंकि जस्टिस का कार्ड आया है। अगर किसी ने आपको धोखा दिया है, चीट किया है और वो इंटेंशन के साथ आपसे जुड़ा हुआ था इंसान या जुड़ी हुई थी इंसान, सिर्फ आपके साथ टाइम पास करने के लिए, तो उस पर्सन को कर्मा फेस करना पड़ेगा, ऐसा मुझे यहाँ पर कार्ड कहता है। ग्यारह नंबर भी पॉजिटिव कार्ड है। तो यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ होने वाला है, कुछ चीज़ें अच्छी होंगी, कुछ बुरी चीज़ें आपके सामने आएंगी और आपकी आंखें खोलेगी, जिसके वजह से आने वाले दिनों में आप एक सही फैसला अपनी ज़िंदगी के बारे में ले सकते हैं। अभी तक अगर आप स्टक हैं, अटके हुए हैं, आपके समझ में नहीं आता है कि आपको क्या करना चाहिए, तो यहाँ पर दो रास्ते हैं आपके लिए। एक तो आप टॉक्सिक रिलेशनशिप में ही चलते रहे और वो पर्सन आपका फ़ायदा उठाए, या फिर वो टॉक्सिक रिलेशनशिप से आप निकले और अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच कर एक नई शुरुआत करें। सब कुछ आपके हाथ में है, आपके माइंड के ऊपर डिपेंड करता है और अपने डिसीजन के ऊपर। तो यहाँ पर एट नंबर का कार्ड स्ट्रेंथ, यहाँ पर ज़रूर आप कुछ ना कुछ डिसीजन लेंगे जो आपके लिए बेहतर होगा, कॉन्फिडेंस आएगा और अपने लिए सोचेंगे ज़रूर। अभी तक किसी ना किसी के लिए आपने बहुत कुछ किया है, चाहे आपकी फैमिली हो सकती है, चाहे अपने लव लाइफ में किसी और के लिए आपने बहुत कुछ किया, अपने लिए कुछ भी नहीं किया। तो अभी वो वक्त है जहाँ पर अपने बारे में सोचेंगे, अपने फ्यूचर के बारे में सोचेंगे। यहाँ पर मुझे ग्रोथ, सक्सेस या फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस मुझे दिखाई देता है और यहाँ पर ये भी दिखाई देता है कि सही फैसला आप ज़रूर लेंगे। आपका इंट्यूशन मुझे ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है जो आपको ज़रूर कहेगा कि आपको क्या करना चाहिए। बॉटम ऑफ द डेक यहाँ पर जो कार्ड्स आए हैं वो यहाँ पर हम दो कार्ड्स लेंगे, चलिए थ्री कार्ड्स लेते हैं। तो ये कार्ड्स कहने की कोशिश करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में एक डिवाइन कनेक्शन आने वाला है। आजकल ऐसा लगता है आपको कोई तो पसंद आ रहा है या फिर किसी के साथ आप बात करके बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, बहुत ज़्यादा रोमांटिक फील करते हैं। ऐसा पर्सन आपकी ज़िंदगी में आया है या फिर आपके कांटेक्ट में ज़रूर होगा, सोशल मीडिया के थ्रू मिला होगा या फिर आपके वर्क प्लेस पर कोई न्यू ज्वाइनिंग हो सकता है या फिर किसी से आपको फीलिंग्स अभी होने लगी है, ऐसा ये कार्ड कहता है। लेकिन उस पर्सन के दिल में भी आपके लिए स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हैं। आने वाले दिनों में वो पर्सन आपसे एक्सप्रेस कर सकता है, कर सकती है, ऐसा मुझे लगता है। तो अभी जाकर आपकी ज़िंदगी में एक बैलेंस आते हुए मुझे नज़र आता है और ये बैलेंस आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगा, क्योंकि टू ऑफ कप्स है, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि या फिर वृश्चिक राशि हो सकती है आपकी या आपके पार्टनर की, जहां पर जिस प्यार का आपने इंतज़ार किया है वो प्यार, वो पर्सन आपकी ज़िंदगी में आएगा जिनके साथ आपका फ्यूचर बहुत ही अच्छा रहेगा। आपकी किस्मत ही बदलेगा ये इंसान। और जो कमी है आपकी ज़िंदगी में, जो अकेलापन आप महसूस करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, वो कहीं ना कहीं दूर होते हुए मुझे नज़र आता है। तो एक अच्छा वक्त शुरू होने वाला है आपकी ज़िंदगी में। एक डिवाइन कनेक्शन, एक सोलमेट कनेक्शन आपके साथ ज़रूर इन टच आएगा। जैसे कि अचानक चीज़ें होने वाली है, जैसे हम अचानक सोशल मीडिया के ऊपर किसी से फ्रेंडशिप बना लेते हैं, वैसी कुछ चीज़ें होंगी। लेकिन ये ऑलरेडी पर्सन आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में है या फिर इस पर्सन से आप बात करते हैं, या ये पर्सन आपके वर्क प्लेस पर भी हो सकता है या फिर पुरानी पहचान हो सकते हैं जो अचानक आपको फ़ोन कॉल कर सकता है, मैसेज कर सकता है या फिर बातचीत शुरू हो सकती है और ये पर्सन अपनी फीलिंग्स आपको एक्सप्रेस करेगा।
यहाँ पर रिश्ता आगे बढ़ते हुए मुझे नजर आता है क्योंकि ये दो नंबर का कार्ड है और दो नंबर का मेजर अरकाना से कार्ड आया है जो कि हाई प्रिस्टेस का है। यहाँ पर ऐसा दर्श दिखाता है, ये कार्ड कहता है कि आपके जीवन में बैलेंस आएगा, सोच समझ कर कदम उठाएंगे और आपका इंट्यूशन, आपका दिल आपका जो कहता है वही अगर आप करते हैं तो आपको ज़्यादा फायदा होगा, आप ज़िंदगी में खुश रहेंगे, ना कि दूसरों की बातें सुनकर अगर आप कुछ फैसला लेते हैं तो वो आपके लिए काम नहीं करेगा। इसलिए वही कीजिए जो आपका दिल कहता है, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है दो नंबर के दो बार कार्ड आए हैं तो आपका इंट्यूशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। थर्ड आई चक्र आपका ओपन हो सकता है या फिर जो आप सोचते हैं वही चीज़ें होती हैं आपकी ज़िंदगी में। तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि बैलेंस आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आ रहा है और किसी के साथ नया रिश्ता जुड़ते हुए भी मुझे नज़र आता है। हाई प्रिस्टेस को आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। दो दो की एनर्जी आई। नौ नंबर का कार्ड अकेलापन मुझे यहाँ पर नज़र आता है। आप जैसे कि मेहनती है, बहुत ही रोमांटिक है, बहुत ज़्यादा जैसे कि एक अच्छी फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, अच्छे पढ़े लिखे हैं, लेकिन लव लाइफ में कहीं ना कहीं आप किसी को चाहते हैं या किसी का साथ पाना चाहते हैं, आगे जाकर एक्शन लेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। आपके पास सब कुछ हो सकता है, जैसे कि आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो सकते हैं, अच्छे खासे कमाते होंगे, आ, घर अच्छा होगा, फैमिली होगी, गाड़ी होगी, सब कुछ होगा, लेकिन कोई प्यार करने वाला आपकी ज़िंदगी में मुझे यहाँ पर नहीं है, ऐसा लगता है। तो आगे जाकर वो न्यू पर्सन जो आपके लिए बना है, आपका डिवाइन कनेक्शन या सोलमेट कनेक्शन आपकी ज़िंदगी में आ सकता है कभी भी। तो यहाँ पर ये भी मुझे कहता है, ये कार्ड्स कहते हैं कि आप एक सोलमेट की तलाश में हैं, आप एक डिवाइन कनेक्शन को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ऐसा लगता है पास्ट में आपको धोखे मिले हैं, रिलेशनशिप रहा है आपका किसी के साथ, लेकिन आगे नहीं बढ़ा किसी ना किसी वजह से और आपको धोखे मिले हैं। धोखे इस चीज़ के मिले हैं कि शायद आपको चीट किया है पैसों के लिए किसी ने, या फिर कुछ फेवर्स आपने किए हैं लेकिन वो पर्सन ने आ, आपके जैसे कि पैसे नहीं लौटाए हैं, या फिर कुछ ना कुछ जो भी चीज़ें आपसे ली थी उनको नहीं लौटाया, या कुछ भी हो सकता है। तो वो इसके लिए आप अभी सावधान होकर आगे सोच समझ कर कदम उठाएंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। वाइब्रेशन ऐसी है आपके एनर्जी की। अभी ट्रैप सिचुएशन मुझे दिखाए थे, एट ऑफ सोर्ड्स, कोई एक्शन नहीं लेना चाहते, शांत रहकर सोचना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में कि आपकी ज़िंदगी कैसी रही है, क्या मिला आपको, क्या आपने खोया, क्या आपने पाया, सब कुछ सोच विचार करते हुए मुझे नजर आते हैं। एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, तो थॉट्स आपके बहुत ज़्यादा नेगेटिव है। आपको ऐसा लगता है कि अभी भी आगे जाकर आपको कोई ना कोई धोखा देगा। अगर आपको किसी ने प्रपोज किया है तो आपको विश्वास नहीं है उस इंसान के ऊपर, क्योंकि पास्ट में पहले आपको किसी ने चीट किया है तो आपको लगता है कि हर कोई धोखेबाज हो सकता है। ऐसी कुछ फीलिंग्स यहाँ पर मुझे आपकी नजर आती है। तो सोच समझ कर आगे बढ़ना चाहते हैं और सही डिसीजन लेना चाहते हैं। ऐसा लगता है आपके लिए रिश्ते भी आते हैं, लेकिन आपका मन नहीं करता है किसी और के साथ आगे बढ़े। आने वाले दिनों में आप सोच समझ कर फैसला जरूर लेंगे। फूल का कार्ड आया है और उस रिश्ते में जो भी अभी आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, उसमें आपको ढेर सारी खुशियां मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं मुझे। न्यू बिगनिंग भी होगी, भले इस रिश्ते में अप्स एंड डाउन्स होंगे, थोड़ा सा एडजस्ट करने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है उस पर्सन के साथ, लेकिन धीरे धीरे एक दूसरे को समझेंगे, रिश्ता आगे बढ़ेगा, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। तो यहाँ पर जो पॉजिटिव कार्ड्स है वो है लवर्स, छः नंबर के कार्ड जो मैंने आपको कहा है। एंजल नंबर आज आपके लिए जो आया है सिक्स सिक्स सिक्स, जो बहुत ही पॉजिटिव है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। क्लेम कीजिए प्लीज़ सिक्स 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 नंबर को। साथ ही साथ उन्नीस नंबर आपके लिए लकी है, एक नंबर आपके लिए लकी है, दस नंबर लकी है, ग्यारह नंबर आपके लिए लकी है, दो नंबर के दो कार्ड्स आए हैं जो बहुत ही लकी है और नौ नंबर आपके लिए लकी है। सभी बारह राशियां यहाँ पर आई हुई है। साथ ही साथ ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है ना कि वक्त बदलेगा। अभी तक आप परेशान, लेकिन आप जो सोच रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा सोचकर अपने आप को परेशान करना है, वो चीज़ अगर करेंगे तो आपकी तबीयत बिगड़ जाएगी, आपकी हेल्थ खराब रहेगी और आप और नेगेटिव होते हुए मुझे नजर आते हैं। क्योंकि फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, आप कुछ भी सोचना नहीं चाहते, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। साथ ही साथ एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आगे जाकर और ज़्यादा आपकी तबीयत बिगड़ सकती है या फिर टेंशन आपका बढ़ सकता है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो सोच समझ कर आपको कुछ भी डिसीजन लेना चाहिए, ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए। आपका दिल जो कहता है वही आपको करना चाहिए, उसमें ही आपकी खुशी है। लेकिन हंड्रेड परसेंट कोई तो आएगा आपकी ज़िंदगी में जिसके वजह से आपको खुशी वापस मिलेगी या फिर आपका अकेलापन दूर होगा, ऐसा मुझे लगता है। हाई प्रिस्टेस का कार्ड ये कहता है कि अगले न्यू मून तक कुछ ना कुछ होने वाला है, फुल मून तक, ऐसा मुझे यहाँ पर नजर आता है। ऑलरेडी अगर आपको कोई पसंद करता है तो ऐसा मुझे लगता है कि उनमें, उनके दिल में बहुत सारी ट्रू फीलिंग्स हैं और सच में वो आपसे मोहब्बत करते हैं, सच में आपसे प्यार करते हैं, लेकिन कहने से डरता है कोई आपके ज़िंदगी में है, ऐसा भी मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है, ऐसा भी यहाँ पर मुझे वाइब्रेशन है। साथ ही साथ अगर आप किसी को हाँ कहते हैं तो उसके साथ रिश्ता आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है, ऐसा लगता है, क्योंकि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, उसके बाद नाइन ऑफ वॉन्ड्स, तो अकेलापन दूर होगा, एक अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा। आपको विश्वास है यूनिवर्स के ऊपर और यूनिवर्स भी आपकी फेवर में काम करते हुए मुझे नजर आता है। अगर आप जॉब के बारे में परेशान हैं तो अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में आएगा करियर वाइज, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि सन का कार्ड करियर को रिप्रेजेंट करता है। अगर आपने इंटरव्यू दिया है कहीं पर तो ये वहां से आपको कॉल आ सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर लगता है कि आप ट्रैवल भी कर सकते हैं। अगर आपका ट्रैवल का प्लान है या फिर पर्सन के साथ ट्रैवल का प्लान किया था लेकिन बीच में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हुआ, जिसके वजह से आप ट्रैवल नहीं कर पाए, तो अभी ट्रैवलिंग की एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आती है। तो आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी अगर आप ओवर थिंकिंग नहीं करते हैं, टेंशन नहीं लेते हैं और मैनिफेस्टेशन पॉजिटिव करते हैं तो हेल्थ भी अच्छी रहेगी। ऐसा लगता है ना कि आपको हेल्थ इश्यूज़ हैं, स्लीप इश्यूज़ हैं, ऐसा मुझे लगता है, ओवर थिंकिंग का प्रॉब्लम है, दिल आपका अचानक धड़कने लगता है, ऐसा मुझे लगता है, कमज़ोरी आ जाती है, यहाँ पर ऐसी भी एनर्जी आई हुई है। तो आज की रीडिंग में इतना ही। पॉजिटिव रहकर आपको पॉजिटिव मैनिफेस्ट करना है, अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में ज़रूर आएगा। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.